नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा चैनल AdmissionWala पर। और आज बात करेंगे E-SCRUTINY और PHYSICAL SCRUTINY। ये स्क्रूटिनी मोड आपने हर एडमिशन सिस्टम में, CET Cell के अंडर चलने वाले टेक्निकल एजुकेशन के हर एडमिशन सिस्टम में सुना होगा, आपको पता होगा आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है या तो वो E-SCRUTINY से भरना होगा या फिर PHYSICAL SCRUTINY से भरना होगा। तो चलिए बात करेंगे इस पर ये क्या है और किस में क्या प्रोसेस होगा, कौन सा फायदेमंद है। चलिए तो बिना देरी के करते हैं वीडियो में शुरुआत। सबसे पहले हम जान लेंगे कि E-SCRUTINY और PHYSICAL SCRUTINY में आ, कैसा होगा फ्लो, क्या-क्या होगा। तो जनरली हमें फॉर्म भरते वक्त बताया गया है, लिखा गया है कि आप या तो E-SCRUTINY से फॉर्म भर सकते हो या फिर PHYSICAL SCRUTINY से फॉर्म भर सकते हो। तो अब इन दोनों कंडीशन में क्या होगा, तो फॉर्म भरना है यानी एप्लीकेशन भरना है। सभी को पता है कि सिर्फ एप्लीकेशन भरने से कुछ होगा नहीं, हमें एप्लीकेशन भरने के बाद उसका वेरिफिकेशन और कंफर्मेशन दोनों भी हमें करने हैं। और ये होगा स्क्रूटिनी सेंटर, या तो उस स्क्रूटिनी में वो या तो E-SCRUTINY होगी या फिर PHYSICAL SCRUTINY होगी। तो इसमें देखेंगे कि एप्लीकेशन की अगर बात करें तो दोनों भी कंडीशन में अगर आप E-SCRUTINY से फॉर्म भरना चाहते हो तभी भी आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना है, ऑनलाइन डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। अगर आप PHYSICAL SCRUTINY से फॉर्म आपका स्क्रूटिनाइज करना चाहते हैं तो भी आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना है और सारे डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। अब एप्लीकेशन का वेरिफिकेशन जब होगा वो E-SCRUTINY में होगा ऑनलाइन और PHYSICAL SCRUTINY में वो होगा ऑफलाइन, यानी आपको किसी स्क्रूटिनी सेंटर पर जाना होगा जो कि फॉर्म भरते समय आप चुन लेते हो। मतलब जब आप यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरते हो उसी समय आप PHYSICAL SCRUTINY चूज करते हो और उसके बाद स्क्रूटिनी सेंटर भी चूज करते हो और उसका टाइम स्लॉट भी आप बुक करते हो और उसी समय पर आपको वेरिफिकेशन के लिए वहां पर जाना है फिजिकली। ऑनलाइन के लिए अपने आप आपको एक स्क्रूटिनी सेंटर अलॉट होगा और आप सिर्फ आपको डैशबोर्ड पर देखते रहना है कि आपका फॉर्म स्क्रूटिनाइज हुआ या फिर नहीं हुआ है। तो चलिए एक बार स्क्रूटिनी होने के बाद उसमें अगर कुछ प्रॉब्लम आता है तो भी आपको ऑनलाइनली उसे सॉल्व करना है और आपको उसी समय उसी सेंटर पर उसे आपको सॉल्व करना है फिजिकली। उसके बाद है कि एप्लीकेशन की रिसिप्ट, जब आपका एप्लीकेशन फॉर्म स्क्रूटिनाइज हो जाएगा तो उसकी रिसिप्ट कम एक्नॉलेजमेंट आपको ऑनलाइन ही जनरेट होगी। E-SCRUTINY में, PHYSICAL SCRUTINY में स्क्रूटिनी सेंटर आपको वहीं पे सब अगर अच्छा है तो प्रिंट निकालेगा और उस प्रिंट पर स्टैंप लगाकर साइन करके आपको दे देगा, आपका काम खत्म हो जाएगा। तो फॉर्म की जो प्रोसेस है एप्लीकेशन भरना, उसका वेरिफिकेशन और उसका रिसिप्ट जनरेशन, ये सारे काम ऑनलाइन हो जाएंगे स्क्रूटिनी में। PHYSICAL SCRUTINY में फॉर्म तो आप ऑनलाइन भर पाओगे, लेकिन आपका वेरिफिकेशन और जो एक्नॉलेजमेंट है आपको ऑफलाइन उस स्क्रूटिनी सेंटर पर करना पड़ेगा। उसके बाद एक ग्रीवेंस पीरियड होता है, मतलब जब एडमिशन सिस्टम की हमारी प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आती है उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट के बीच में, मतलब प्रोविजनल मेरिट लिस्ट पब्लिश होने के बाद फाइनल मेरिट लिस्ट पब्लिश होने के बीच में एक दो दिनों का, दो तीन दिनों का एक आपको ग्रीवेंस पीरियड मिलता है। उस टाइम में आप क्या करते हो, अगर एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय कुछ गलतियां हुई थी, आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं था, अब आ गया है लेकिन आपका फॉर्म ऑलरेडी कंफर्म हो गया है, अब उसको कुछ बदलाव आपको करना है, तो सारे काम उस ग्रीवेंस टाइम में आप कर सकते हो, ग्रीवेंस पीरियड में आप कर सकते हो। तो उसमें अगर आप ग्रीवेंस पीरियड में फॉर्म में कुछ बदलाव चाहते हो तो E-SCRUTINY से जिन्होंने फॉर्म भरा है वो ऑनलाइन ही कर पाओगे। वहाँ पर ग्रीवेंस का ऑप्शन है, उस ग्रीवेंस में जाना है आपको और आपका जो भी ग्रीवेंस है वो डालना है। फिर स्क्रूटिनी सेंटर आपको असाइन होगा, वो ग्रीवेंस आपका सॉल्व कर देगा, आपके फॉर्म में बदलाव किया जाएगा। अगर जब आप फॉर्म ऑनलाइन सबमिट करते हो, जैसे यहाँ पर हमने देखा कि ऑफलाइन फॉर्म में अगर कुछ प्रॉब्लम है तो ऑफलाइन जो कोई डॉक्यूमेंट नहीं है और कुछ आपको करना है तो वहीं पे आप डॉक्यूमेंट देकर स्क्रूटिनी सेंटर को वो काम निपटा सकते हैं। ऑनलाइन में क्या होगा, अगर आपके फॉर्म में कुछ प्रॉब्लम है तो फिर आपको वो फॉर्म फिर से वापस भेजा जाएगा और फिर आपको ऑनलाइन ही उसे सॉल्व करना है। ग्रीवेंस टाइम में आपको अगर कुछ बदलाव करना है फॉर्म में, वो भी आप ऑनलाइन ग्रीवेंस के थ्रू कर पाओगे। और ऑफलाइन वालों को उसी F C centre sorry scrutiny centre पर जाना है और कुछ बदलाव करना है तो ग्रीवेंस पीरियड में वो करना है। तो इतना सिंपल बात है, E-SCRUTINY में सारे काम ऑनलाइन हो जाएंगे। PHYSICAL SCRUTINY में आपको वेरिफिकेशन, रिसिप्ट और करेक्शन में फॉर्म में कुछ करना है तो आपको स्क्रूटिनी सेंटर जाना होगा। अभी वर्क फ्लो देखेंगे कि उसमें क्या क्या कैसे काम होगा। हमने देखा कि फॉर्म ऑनलाइन भरना है और स्कैन करके डॉक्यूमेंट अपलोड E-SCRUTINY में अपलोड करने हैं। दोनों भी फिजिकल और E-SCRUTINY में आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना है और डॉक्यूमेंट वहाँ पे स्कैन करके अपलोड करना है। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट से स्कैन करना है आपको और वो अपलोड करने हैं। अभी क्या होगा कि ऑनलाइन आपको स्क्रूटिनी सेंटर अलर्ट होगा। यहाँ पर आपको आपका नज़दीकी स्क्रूटिनी सेंटर चूज़ करना पड़ेगा। फॉर्म भरते समय आप उसे चूज़ करोगे, सेलेक्ट करोगे और टाइम बुक करोगे और फिर आगे चले जाओगे। फॉर्म में कुछ कमी है, फॉर्म में कुछ गलतियाँ है, कुछ डॉक्यूमेंट तो आपने अलग किया है तो फिर आपका फॉर्म अनलॉक होगा, फिर से आपको वापस भेजा जाएगा ऑनलाइनली पूरा। आपको जैसे आपने आपका पासवर्ड डालकर उसे लॉक किया था तो अनलॉक हो जाएगा। फिर आपको सारी इन्फॉर्मेशन चेक करनी है, भरनी है, जहाँ पे करेक्शन करना है करना है और फिर से उसे सबमिट करना है। सबमिट होने के बाद क्या होगा कि वो फिर से आपको स्क्रूटिनी सेंटर अलर्ट होगा, स्क्रूटिनी सेंटर चेक करेगा और अगर सब कुछ सही है तो फिर आपको क्या करेगा, आ, आपका रिसिप्ट जनरेट होगी फॉर्म में। लेफ्ट हैंड साइड में आपको मेनू होगा, वहाँ पर आपकी रिसिप्ट जनरेट होगी। आप ऑनलाइन ग्रीवेंस के जरिए कमियां दूर कर सकते हो और इसी प्रकार से आपका फॉर्म कंफर्म हो जाएगा। PHYSICAL SCRUTINY में हमने ऑलरेडी बात की है कि आपके कुछ फॉर्म में कमी है तो वही आपको उसी सेंटर पर कमियों को दूर करना है और सेंटर आपको जब सब आपका वेल गुड है, आपका फॉर्म सब उसमें करेक्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो फिर आपको सेंटर आपको वही प्रिंट निकाल कर आपका आपको रिसिप्ट दी जाएगी, आपका फॉर्म का काम खत्म हो जाएगा। तो हमने देख लिया दोनों भी कंडीशन में E-SCRUTINY और PHYSICAL SCRUTINY। जब आप फॉर्म भरने की शुरुआत करते हैं तो इस प्रकार का विंडो आपको आता है, यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हो। अगर आपने चूज़ किया भी, समझो फॉर्म के शुरुआत में मैंने E-SCRUTINY चूज़ किया था लेकिन अब मुझे जाना है किसी स्क्रूटिनी सेंटर पर, तो फिर हम यहाँ से उसको चेंज भी कर सकते हो। लेकिन फॉर्म सब सबमिट करने से पहले आप ये कर सकते हैं। एक बार सबमिट कर दिया तो फिर आप जिस स्क्रूटिनी प्रकार का, जिस मोड का आपने चूज़ किया है, जिस मोड का आपने चुनाव किया है, उसी मोड के थ्रू आपको फॉर्म स्क्रूटिनाइज करना होगा। लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं, इस दोनों में सेम है। E-SCRUTINY में आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ती, PHYSICAL SCRUTINY में आपको स्क्रूटिनी सेंटर पर जाना होगा। तो आपके पास विकल्प है। अभी PHYSICAL SCRUTINY में क्या होता है, जब आप फॉर्म भरते हो, कंप्लीट करते हो, तो इस प्रकार से आता है कि मैंने बुक स्लॉट की, जब फॉर्म भरने की शुरुआत की थी तब मैंने ये बुक स्लॉट किया था और स्क्रूटिनी सेंटर ये चूज़ किया था। ऐसा कुछ भी नहीं है कि स्क्रूटिनी सेंटर जो आप चूज़ करेंगे वहाँ पे एडमिशन मिलने की चांसेस ज़्यादा कम होता है, ऐसा कुछ भी नहीं। किसी भी स्क्रूटिनी सेंटर पर आप ये फॉर्म सिर्फ और सिर्फ कन्फर्मेशन की बात है, इसमें एडमिशन की कोई भी अभी बात है ही नहीं। PHYSICAL SCRUTINY में क्या होगा कि आपको अगर ऐसा लगता है कि आ, मुझे जो स्लॉट मैंने चूज़ किया था उस स्लॉट में मैंने नहीं जा पाऊंगा, तो यहाँ से आप उसे रीशेड्यूल भी कर सकते हो। आपकी जो अपॉइंटमेंट है, जो स्लॉट आपने बुक किया था उसको आप रीशेड्यूल कर सकते हो। इस प्रकार से पहले हमने ये शॉर्ट स्लॉट बुक किया था लेकिन अभी मुझे रीशेड्यूल करना है, यहाँ पे क्लिक कर सकते हो आप, मतलब यहाँ से यहाँ पे क्लिक करें, उसके बाद आप इस विंडो पे चले जाओगे, उसके बाद यहाँ पर क्लिक करें तो आप इस विंडो पे जाओगे और यहाँ से फिर आपको स्क्रूटिनी सेंटर चूज़ कर सकते हो और आपका नया स्लॉट है वो आप बुक कर सकते हो और फिर PHYSICAL SCRUTINY के लिए आप वहाँ पे जा सकते हो। तो ये इजीली है। अभी इस स्क्रूटिनी में क्या होगा, इस स्क्रूटिनी में आपका फॉर्म जब कंफर्म होगा डैशबोर्ड पर, आपको डैशबोर्ड यानी दिखाता हूँ, सॉरी यहाँ पे, यहाँ पे आपका ग्रीन, ग्रीन इसमें आएगा कि आपका फॉर्म स्क्रूटिनाइज हो चुका है और फिर यहाँ से आप एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड कर पाओगे। यहाँ पर अभी रेड में है तो ग्रीन में आएगा कि आपका फॉर्म, और कुछ प्रॉब्लम है तो यही नीचे आएगा कि क्या प्रॉब्लम है और आपको वो प्रॉब्लम भी दिखाई देगा और फिर आप ग्रीवेंसेस के थ्रू उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाओगे। तो फिलहाल अगर मैंने एक्नॉलेजमेंट पर क्लिक किया तो वर्जन वाइज यहाँ पे एक्नॉलेज, अभी वर्जन क्या है तो जितनी बार आपने फॉर्म एडिट किया है उतनी बार वो वर्जन्स क्रिएट होंगे। वर्जन कितने भी क्रिएट होने तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, सिर्फ लेटेस्ट वर्जन वाला आपके पास होना चाहिए। वहाँ पे ड्रॉप डाउन होता है, वहाँ पे क्लिक करके लेटेस्ट वाला आप डाउनलोड करके रखिएगा। यहाँ से आप अपना रिसिप्ट, जिसे आप रिसिप्ट का एक्नॉलेजमेंट कहते हैं, वो डाउनलोड कर सकते हो। और ग्रीवेंस, अगर कुछ आपके फॉर्म में प्रॉब्लम आता है तो यहाँ से आप ग्रीवेंस डाल सकते हो। आ, आपका फॉर्म एक बार वेरीफाई हो गया, फिर से उन्होंने री आपको वापस भेज दिया कुछ प्रॉब्लम की वजह से, तब ये ओपन होगा आपके ऑप्शन और एक समय पर एक ग्रीवेंस आप भेज सकते हो, आप उसे जनरेट कर सकते हो। वो सॉल्व होने के बाद आप दूसरा ग्रीवेंस भेज सकते हो। तो यहाँ से ये सारी बातें E-SCRUTINY और PHYSICAL SCRUTINY के बारे में चलती। इसके रिगार्डिंग अगर आपके मन में है कोई सवाल, कोई शंका तो पूछिएगा, मैं ज़रूर कोशिश करूंगा आपके सवालों के जवाब देने की। रुकते हैं यहाँ पर, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।